कभी कहने सुपोल चले जाए कभी बोलेने हरड़िया चले जाए खगड़िया चले जाए बगलब ये ढगड़ा का भैगन कितना है क्या है इससे लिए पूर्णिया मेरी जिन्गी मरना यहां जीना यहां तेरे सिवा जाना का इंडिया गठबंधन को मजबूत करने का अलगातार प्रियास करूगा लेकिन सुनाओ पूर्णिया से भाहर भी करूद नमस्कार अप्लाइ सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ जैशुका देखे पपू यादव अभी लालू पुर्शाद यादव से निवेदन कर रहे हैं और अलू पुर्शाद यादव को मनाने की कोशिश कर रहे हैं समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि पूर्णिया को समझिए गठबंधन को कमज़ोर मत करिए इंडिये को अगर हाराना तो साथ में आना होगा क्या कुछ पप्पू यादव कह रहे हैं और कैसे कह रहे हैं कि कभी यहां से लड़लो कभी वहां से लड़लो कुछ लोग जो कहते हैं वो समझ लें पप्पू यादव डगरा का बैगन नहीं है और मैं पहले भी दो बात करा हूँ और आज भी दो ही बात परा रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ अहागटवंदन मजबूत हो इस तरीके से चाहे अरविन के रिवाल हो चाहे जात्रन के सीएम हो चाहे खोड़ा में के जेब में पैसा नहीं हो ना यहाँ दुनिया में पहले है मैं सिप आप से एक आगरा करना चाहूँगा मैं लालू यादब जिससे मैं पुना एक आगरा करना दूँगा ते लिए मेरे हमेशा विपक्स के नेता से लेके मुखमुंतरी बनाने से लेके आस्तर परिवार के तरह हमने देखा मैं उनसे आगरा करूँगा मैंने पहले भी कहा था आज भी फुरण करूँगा मैं भी आपके ही परिवार का हिस्सा हूँ भी आप अपने परिवार में अपने ही दो तीन चार बच्चों को आप परिवार समझें लेकिन हमारा ब्रॉडर सेंस हमेशा रहा है पहले भी हम जब जब लालु प्रसाद यादव जी परिवार संकट में हुए है मैं नैतिक रूप से हिने सारीरिक मासी सभी तरह से खरा रहा हूँ पुर्णिया से मेरा रिष्टा कंप्लिट जीवन और मौत का है पुर्णिया से मेरे रिष्टे को कोई भी अलग नहीं कर सकते हैं यह बात मैं बार बार दों मेरे में मेतर मधीपुरा सुपॉलय गटबंधन की राजनीती व्यप्तिगत मेरे लिए नहीं है अलग बात है कि मैं गटबंधन की राजनिती में आज देश फसे नहीं है खास तोर पर हिंदी पट्टी में सब लोग जाती धर्मजभ के सहारे नईया पार लगाना चाहते हैं मेरे लिए पुर्णिया में पुर्णिया की जो अवाम है पुर्णिया की जो मां और बेती है बैन है और यूबा है और जो गरीब लोग है कोमन लोग है जो पुर्णिया में हर तरह के वेवस्था से अजादी चाहते हैं वहीं मेरा भगवान है और वहीं मेरी जिम्हें है यहां आज तक हमें किसी गटबंधन किसी जाती धर्ण और मजभ का अधार बना करके कभी मैंने चु करेंगे सबसे हम तो सबसे आज सिर्वाद मांगे हैं और पुना आग्रा में निलाल हुजाद है भी सिखिया है कि एंडिये को मजबूत नहीं हम लोग करें हम लोग इंडिया गटबंधन कोशि सिमांचल मित्रांचल में हम लोग अधिक से अधिक सीट को जीतने का प्रियास करें और इसके लिए पुर्णिया निस्षित रूप से केंडर बिंदू है पुर्णिया को महसूश करें हूँ थोपे नहीं पुर्णिया के जनता को समझें और मैं पता दूं कि पुर्णिया की जनता किसी की घुलाम नहीं है दिल्ली पत्ना के राजनिती से बहुत दूर है और पुर्णिया की जनता अपने बेटे से प्यार करते हैं दिल्ली पत्ना में रहने वाहनों से नहीं इससे लिए हम एक आग्र अपील हाथ जोर कर कि मैं भी आपका हिस्सा हूँ और मेरा घर भी तो पुर्णिया को सी सीमान से लिए है ना मुझे कोई आँख दिखा के मेरे घर से और मुझे जातपात के अधार पर मेरे घर से कोई ठिकेदार यादी जातपात और हिंदू-मुस्तलमान बन गया है तो उन्हें पुर्णिया की जन्ता उस ठीकदारी को इस वार खतम करेगी, हमेशा पहले भी खतम किया है, हर आदमी जीना चाहता है। मैं अनुगरही हूँ, मैं बेनम्र भी हूँ, शालीन भी हूँ, पैर भी पकड़ना जानता हूँ, वो मेरे संस्कार है। मैं आगरह करोगा मेरे संस्कार को कमजोरी नसकार। मेरी कमजोरी नहीं हो सकते। इसलिए मैं चाहता हूँ, इंडिया गठबंधन की हर सीत चीते, देश में एक ऐसा व्यक्ति प्रधान मंत्री हो, जो सिर्फ देश, संबिधान, लोकतंत्र और जनता को अपना भगवान समझते हैं। और जनता की एकनोमी के लिए सिर्फ किसानों की बात करते हैं। इसलिए हम लोग संकल्पी थे हैं, राहुल गांदी जी, इस देश के जिसके भीतर एक जज़वा है, इमोसंस हैं, विवाओं को लेकर, रुजगार को लेकर, जो बदलना चाहते हैं, जो बदलाओ देखना चाहते हैं। और उस संकल्प के लिए हम पुना उस पर खरे हैं, हमें अपने दल पर और खास तोर पर राहुल गांदी जी और प्रियनका गांदी जी पर बहुत हरुसा है। मैं जानता हूं कि बिहार में कुछ लोग दल को मजबूत नहीं होने देखना चाहते हैं। वो हमेशा पीठ में खंजर होते हैं। मैं पूछना चाहूंगा कि मेरा कसूर क्या है। कि मैं पुर्णिया में लगातार अपने परिवार के बीच हूं। या देश संबिधान और आम जन्ता की आवाज के लिए राहुल जी और प्रियंका जी के साथ एक हुमें विश्वास मिला है। कि यह ज़रा हमें बिहार के नेता बता दे हैं। कि फपूग्या अब क्या थिसक्षाश है, कृ बोड़ में अपकी मदद करती हैं। आप करोणा के डर से भागे रहते हैं, मैं आपकी मदद करता हूं। जन्ता की मदद करता हूँ कसूर क्या हर तरह के संकट में मैं आपका एहित का काम करता हूँ पस यही कसूर है कि मैं सब की सेवा करता हूँ और आप लोगों के तरह जादबात हिंदू-मुसलमान नहीं करता हूँ मेरे लिए हर जाती के लोग मेरा पड़िवार हूँ मेरा खून है मेरी कोई जाती नहीं है मैं इंसान हूँ और इंसान ही रहूँगा मुझे कोई जाती नहीं बना है इसलिए मैं हाथ जोड़कर आगरा करता हूँ चुकि मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे चलते गटबंधन पर कोई बात है मैं लड़ूँगा पुर्णिया से ही पुर्णिया की जनता ने और हमने अपने नेता को अपनी भावना बता दी है हमारे नेता पर आदेश का मैं इंदिजार कर रहा हूँ इसलिए हमने चार तारिक को कि नेता के अपने दोनों नेता के विश्वास पर और पुर्णिया की जनता के भावनों पर कि नॉमनी सेंट डालने का नमांकर करने का दिर्वने लिया है हम देज भर के उन लोगों से अपील करते हैं बिया के हर दल के लोगों से कि बिहार को मजबूत और इन कांग्रेस को मजबूत करने के लिए आप सब लोग मेरा साथ दें चार तारीकों आप आसरबात देने आए और आप आएंगे तो मुझे मैसूस होगा कि जिन लोगों ने जवरदस्ति पीठ में खंजर होगने का प्रियास लगातार करने और बिना कसूर के कि हमें हमारे घर से बेदखल करना चाहते हैं वो सही नहीं है मध्यपुरा की जंता मेरे लिए मेरा गौह और घर है लेकिन उन्हें पता है कि पूर्णियां में वह साल भर से काम करें मेरे लिए मध्यपुरा हो सुपाल हो खगरिया हो जो लोग आज बोल रहे हैं कि आप मध्य पूरा चले जाएए कभी कहने सुपाल चले जाएए कभी बोलें हरडीया चले जाएए खगडिया चले जाई बगलाव एक डग्रा का भैगन कि है कि आ इसे लिए पुरनियां है कि मेरी जिन्गी मरना यहाँ जीना यहां तेरे सीवा जाना का इसके लावे कोई मतलब नहीं मैं इंडिया गटबंदन को मजबूत करने का लगातार प्रियास करूगा लेकिन चुनाओ को पुर्णिया से बाहर नहीं लगा मागडवन्दन की बैठक कि सभी ने एक सब्सक्राइब करें मैं ने बता लिया मुझे राहुल गांधेजी और प्रियंका गांधेजी क्या विश्वास और उनका जो आदेश है वो सर्व पड़ी है क्या कुछ बात भी है मैंने का उसका आदेश सर्व पड़ी है और जब मैं दल में हूँ तो निश्चित रुप से संभाद तो होती होगी लेकिन अब तो कॉंग्रेस भी कह रही है कि पूरिया राजत कॉंग्रेस कह रही है तो आप जानिए ना मुझे उससे कोई मतलब नहीं है कौन क्या बोल रहा है मुझे कोई देना देना मैं सबका सं लेकिन पूर्णिया की जनता सर्वपरी है सकेंद जिस नेत्रित के विश्वास के साथ मैं खरा हूँ मेरे लिए मंदिर मस्जित काबाग दिर्जा घर गुर्द्वारा सब वही है तो सुरा आपने पपू यादव ने डन कर लिया है पपू यादव ने मन बना लिया है और ये चर्चा बहुत पहले से चलिया रही है पपू यादव ने पढ़ाम पूर्णिया का कारिकरम भी किया था उसके बाद में पपू यादव कॉंग्रेस में अपने पार्टी का वि लालू पुर्शाद यादव ने खुट टिकट दिया था अब उस बात को लेकर जीच बरकरार थी और है लेकिन इस बीच में कॉंग्रेस के रहते हुए पपु यादव ने कहा है कि मैं पार्टी का जंडा तो बुलंद करूंगा ही पूर्णिया से नामांकन भी 4 अपरेल को द तगरा का बैगा नहीं है जो यहां से कहीं भी हिल जाएंगे बने रहे लाइप सिटीज बजार धन्नबार